नमस्कार साथियों, aaj samaj के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर मैं डॉक्टर रविंद्र मलिक। हरियाणा में पाँच अक्टूबर को चुनाव होने हैं और आठ तारीख को नतीजे आएंगे। इसी कड़ी में आपको बता दें कि टिकटों को लेकर सभी पार्टियों में मारामारी है और जो नेता जिनके टिकट कटने की संभावना है या जिनको इनकार कर दिया गया किसी पार्टी ने, वो दूसरे खेमे में जाने के लिए पूरी तरह से कश्मकश में है और लगातार कोशिश कर रहे हैं कि वहां जाकर उनको टिकट मिले। इसी बीच जो जजपा के विधायक रहे हैं और जिन्होंने जजपा पार्टी को तिलांजलि देकर भाजपा का दामन थाम लिया है, और वो इसीलिए है कि ताकि उनको वहाँ टिकट मिले। हालांकि कांग्रेस ने उनको मना कर दिया था और दीपक बाबरिया ने कहा था, जो कांग्रेस के लीडर हैं, जो हरियाणा का जो प्रभार संभाल रहे हैं, उन्होंने साफ कर दिया था कि बबली को, देवेंद्र बबली को इसलिए टिकट के लिए मना कर दिया गया क्योंकि उनको लेकर किसान वर्ग में नाराजगी थी और जो उनके बयान थे उससे कहीं ना कहीं वोट बैंक वोट बैंक जो कांग्रेस का है आने वाले चुनाव में छिटक सकता है और इसी के चलते देवेंद्र बबली को टिकट नहीं दी गई, यानी कि मना कर दिया गया। तो अब उन्होंने अब चूंकि भाजपा ज्वाइन कर लिया और पिछली बार उन्होंने टोहाना से जो भाजपा के दिग्गज हैं सुभाष बराला, जो प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, अभी राज्यसभा सांसद हैं, उनसे उन, उन उनको बड़े अंतर से हराया था। और अब ये माना जा रहा है कि सुभाष बराला से एक तरह से उन्होंने सुलह कर ली है और इसके बाद उन्होंने भाजपा ज्वाइन कर ली। हालांकि ये भविष्य के गर्भ में है कि भाजपा उनको टिकट देगी या नहीं देगी, लेकिन एक तरह से उनको आश्वासन दिया गया है कि आने वाले चुनाव में उनको टिकट मिलने की पूरी उम्मीद रखनी चाहिए और मतलब टिकट मिल जाएगी। तो इसी कड़ी में यही बता दें कि जो अन्य पार्टियां हैं, जिसमें आप कांग्रेस में भी जो करीब अभी तक नब्बे सीटों पर छब्बीस सौ उम्मीदवार हैं, करीब पच्चीस सौ छब्बीस सौ के बीच में जो आंकड़ा है, उन्होंने आवेदन किया है। लेकिन चूंकि अब हरियाणा में नब्बे विधानसभा सीटें तो नब्बे को ही टिकट मिलेगी। तो कांग्रेस भी लगातार मंथन कर रही है कि किसको टिकट दिया जाए किसको नहीं। हालांकि माना जा रहा है कि पंद्रह से बीस जो सीटें हैं उन पर टिकटों जो टिकटों का जिनके नाम तय हो चुके हैं, जिसमें भूपेंद्र हुड्डा जो किलोई से हैं और कई जो उनके जो विधायक उनके खेमे के हैं, उनकी भी टिकट करीब करीब फाइनल हो चुकी है। हालांकि औपचारिक रूप से या आधिकारिक रूप से इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है, लेकिन माना जा रहा है कि कांग्रेस कभी भी टिकटों का जो टिकट वितरण है उसको लेकर फैसला कर सकती है। इसी बीच में जो भाजपा है वो भी लगातार मंथन कर रही है और जो बैठकों के दौर लगातार जारी हैं। और इसी बीच एक नई जानकारी आज सामने आई है कि आप और कांग्रेस में समझौता हो सकता है, दोनों मिलकर लोकसभा की तर्ज पर चुनाव लड़ सकते हैं। क्योंकि अब ये सीधा सीधा राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि अब की बार जो मुकाबला है कांग्रेस और भाजपा के बीच में है। और अब ये देखना अहम होगा, बड़ा रोचक होगा कि जिन उम्मीदवारों की टिकट कटने की संभावना है वो किन किन पार्टियों का रुख करेंगे। धन्यवाद।